सेवन थिंकर्स डिस्कस कर चुके हैं और अभी हम लोग एट्थ यानी कि Karl Mannheim जो है ये डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो शुरुआत करने के पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि 27 अगस्त जो है वो इस Capsule Course को एनरोल करने की लास्ट डेट है। ठीक है, ये जो आप देख रहे हैं ये एक डेमो है। हम इसी तरह से पूरे 20 डे का जो है कोर्स आपको कंप्लीट कराएंगे, यानी कि जो 10 की 10 यूनिट है Sociology की वो 20 डेज में आप लोगों का रिवाइज कराएंगे। उसकी फीस है मात्र एक हज़ार रुपये, यानी वन थाउजेंड रुपीज़ पे करके आप ये 20 डेज का कोर्स एनरोल कर सकते हैं। तो अगर आप एनरोल करना चाहते हैं तो जल्दी कीजिए, क्योंकि कल यानी 27 अगस्त लास्ट डेट है, उसके बाद हम लोग शायद अलाउ ना कर। शुरुआत करते हैं Karl Mannheim की मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक्स से, जो कि आपको याद रखनी है। तो सबसे पहली बुक जो है यही, ये इनका कॉन्सेप्ट भी है। ठीक है, तो Ideology एंड Utopia जो इन्होंने लिखी थी 1929 में। सेकंड जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, essay on Sociology of Knowledge, यानी Sociology of Knowledge जो है ये भी Karl Mannheim ने बुक लिखी है और इस पे ये इन्होंने बहुत एलेबोरेटली डिस्कस भी किया है कि Sociology of Knowledge क्या होता है। थर्ड है man and society in the age of reconstruction. ठीक है, ये तीनों जो बुक्स हैं ये Karl Mannheim की हैं और आप लोगों को याद रखनी है। अब देखते हैं कि कौन-कौन से कॉन्सेप्ट हम लोग इसमें देखेंगे। तो मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूं, क्योंकि ये Capsule Course है तो इसमें हम लोग बहुत शॉर्ट में कॉन्सेप्ट्स डिस्कस करेंगे। अगर आपको बहुत एलेबोरेटली पढ़ना है पूरी Sociology को तो उसके लिए भी हमारा एक कोर्स चलता है और उसकी फीस है फाइव थाउजेंड रुपीज और वो थ्री मंथ का कोर्स होता है। ठीक, तो यहाँ पे हम Capsule Course है तो हम इसको बिल्कुल शॉर्ट में समझेंगे क्योंकि आप लोगों को पहले से ही सारी चीजों की जानकारी है। तो Sociology of Knowledge जो Karl Mannheim है ये इमैनुअल कांट से इन्फ्लुएंस थे। ठीक है, सबसे पहले किसने डिस्कस किया था? एपिस्टेमोलॉजी। एपिस्टेमोलॉजी किसने डिस्कस की थी? इमैनुअल कांट ने। एपिस्टेमोलॉजी का मतलब क्या होता है? एपिस्टेमोलॉजी के स्कोप थ्योरी की स्टडी करते हैं। ठीक है, यानी नॉलेज के जो भी चीजें होती हैं, ठीक, वो सारी चीजें हम किसमें स्टडी करते हैं? वर्ड एपिस्टेमोलॉजी में। एपिस्टेमोलॉजी हम कब पढ़ेंगे? रिसर्च मेथोडोलॉजी के टाइम पर हम एपिस्टेमोलॉजी का कॉन्सेप्ट अच्छी तरह से देखेंगे। यहाँ पे बस आप ये समझ लीजिए कि जो Sociology of Knowledge है, ठीक है, इसको हम एपिस्टेमोलॉजी भी कहते हैं, लेकिन Karl Mannheim ने एपिस्टेमोलॉजी को Sociology of Knowledge की हेडिंग दे करके स्टडी किया है। और किससे इन्फ्लुएंस थे ये? इमैनुअल कांट से इन्फ्लुएंस थे। ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है। Sociology of knowledge is known as a section of the greater field known as sociology of culture. तो यहां पे समझने वाली बात यह है कि Karl Mannheim जो है ये कल्चर और सोसाइटी का जो रिलेशनशिप है वही अपने Sociology of Knowledge में बताते हैं। ठीक, ये कहते हैं sociology of knowledge deals with systematic study of ideas, knowledge and intellectual phenomena. ठीक है, समझ गए। Karl Mannheim के हिसाब से Sociology of Knowledge क्या है? Sociology of Knowledge है systematic study of ideas, knowledge and intellectual phenomena. ठीक है, ये सारे कीवर्ड्स आपको पता होने चाहिए। ये कीवर्ड्स आपको आ, आते अगर दिखते हैं कहीं पे क्या कि किसने Sociology of Knowledge को इस तरह से डिफाइन किया है कि it deals with study of ideas, knowledge and intellectual phenomena, तो आपको आंख बंद करके Karl Mannheim टिक करके आना है। ठीक, the sociology of knowledge as a sub field in sociology deals with the social and group origin of ideas. यानी Sociology of Knowledge क्या करता है, मैं Karl Mannheim कहते हैं कि ये सोशल और ग्रुप ओरिजिन ऑफ आइडियाज की स्टडी करता है। ठीक, तो समझ गए Sociology of Knowledge. क्योंकि हमारे पास टाइम बहुत कम है तो हम इस Capsule Course में सिर्फ ऐसे ही गो थ्रू करेंगे जिससे कि आप लोगों को एक कॉन्सेप्ट दिमाग में आ जाए और आप UGC NET में जो चार ऑप्शंस दिए होते हैं वो आप टिक करके आ जाएं। ठीक है, नेक्स्ट जो इसका इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो है ideology and utopia. Ideology and utopia भी बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। इसको मैं आप लोगों को एक एग्जांपल से समझा दूंगा। सबसे पहले यहां समझ लेते हैं कि Ideology होता क्या है। An ideology is an idea system that seeks to conceal and conserve the present by interpreting it from the point of view of the past. यानी किस तरह का आइडिया सिस्टम है ये? ऐसा आइडिया सिस्टम है जो कि हम प्रेजेंट में किसी Ideology को, यानी किसी जो कॉन्सेप्ट होता है उसको हम सही ठहराते हैं, कैसे? पास्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब इसको एग्जाम्पल से समझ लीजिए, वर्णा सिस्टम। ठीक है, वर्णा सिस्टम आप सभी जानते होंगे, इंडियन सोसाइटी अगर आपने पढ़ी है Sociology की तो उसमें आप सबको मालूम है कि हम लोग ऐसा एक मिथोलॉजिकल स्ट्रक्चर है हमारा। ठीक है, हम लोग मानते हैं मिथोलॉजिकली कि ब्राह्म, जो ब्रह्मा थे उनके सर से कौन निकले? ब्राह्मण। ठीक है, उनके कंधों से कौन निकले? जो सैनिक है, मतलब क्या कहते हैं, क्षत्रिय, क्षत्रिय निकले। पेट से कौन निकला? वैश्य निकला। और जो निचले हिस्से से ये निकले शूद्र और अनटचेबल्स। ठीक है, तो ये हमारा वर्णा सिस्टम कहता है। ठीक है, हिंदू Ideology ये कहती है। तो लेकिन आज की डेट में जब हम इसको, जब भी ये प्रेजेंट में बात होती है वर्णा सिस्टम को जारी रखने की, तो हम लोग पास्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारी थ्योरी निकाल करके बैठ जाते हैं कि भैया ऐसा ऐसा है, इसीलिए आप लोगों को ये सारे काम करने हैं। ठीक है, इसी तरह से वर्ण व्यवस्था चलती है। ठीक, समझ गए। तो Ideology कौन करता है? आइडिया जो बुर्जुआ जो Ideology होती है उसी से यहाँ पर इनका संबंध है, क्योंकि कार्ल मार्क्स जो हैं मतलब कार्ल मार्क्स ने जिस तरह से एक्सप्लेन किया था कि Ideology जो है Ideology के थ्रू कंट्रोल करते हैं, यानी बुर्जुआ जो है वो रिलीजन को कंट्रोल करता है, Ideology को कंट्रोल करता है, सारा कुछ सोसाइटी में कंट्रोल किसको होता है, बुर्जुआ सोसाइटी करती है, ठीक। तो कार्ल मार्क्स ने इस तरह से समझाया था, इन्होंने कार्ल मार्क्स को क्रिटिसाइज किया है, he was very critical to Karl Marx, ठीक है। ये कहते हैं कि इन्होंने सिंपल वर्ड्स में Ideology को इस तरह से डिफाइन किया है कि Ideology क्या होती है। Ideology एक तरीका है जिसमें जो प्रेजेंट की जो सिचुएशन है उसको हम पास्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से कंसील करते हैं और कंजर्व करके चलते हैं, ठीक है। इन्होंने Ideology के दो पार्ट्स बताए हैं, दो भाग में डिवाइड किया है। क्या है, सबसे सबसे पहली है Particular Ideology और सेकंड है Total Ideology. अब ये समझना कि Particular Ideology क्या होती है। Particular Ideology होती है लोकल लेवल पर जो चीजें होती हैं, जो छोटे लेवल पर चीजें होती हैं, उनको, उन आइडियोलॉजीज को, जो Ideology एग्जिस्ट करती है छोटे लेवल पे, लोकल लेवल पे, जनरल लेवल पे, नॉर्मल लेवल पे, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं Particular Ideology. Particular मतलब स्पेसिफिक, स्पेसिफिक रीजन में जो Ideology कंजर्व रहती है, प्रिजर्व रहती है, उसको हम क्या कहते हैं, Particular Ideology. Total Ideology क्या होती है, जो यूनिवर्सल Ideology होती है, जो पूरी की पूरी सोसाइटी में जो Ideology चलती है, उसको हम कहते हैं Total Ideology, ठीक। तो डेफिनेशन भी यहां पर दी है मैंने, उसको पढ़ लो। These are particular ideologies are local representation of things in the world that might be coloured by specific interest और पॉइंट ऑफ व्यू, ठीक है। समझ गए क्या होता है। सबसे पहले तो Ideology समझ में आ गया ना। Ideology क्या होता है कि आइडियाज होते हैं, different different kinds of ideas होते हैं जिनको हम एक कॉन्सेप्ट के तौर पे जानते हैं। जैसे वर्णा सिस्टम, वर्णा सिस्टम क्या है, एक कॉन्सेप्ट है, वो डिवीजन ऑफ लेबर का एक कॉन्सेप्ट है, लेकिन क्या है, बायस्ड है, ठीक है। उसमें क्या है कि आप एस्क्राइब्ड मतलब जन्म के आधार पे आप एक निर्धारित कर देते हो कि इसका बच्चा तो यही काम करेगा, ठीक। यानी क्षत्रिय का बच्चा जो होगा वो क्षत्रिय बनेगा, ब्राह्मण का बच्चा जो होगा वो ब्राह्मण बनेगा, वैश्य का बच्चा जो है वो वैश्य बनेगा। ये हमने जन्म से निर्धारित कर दिया। अब प्रेजेंट में यानी जो साइंटिफिक एप्टीट्यूड से अगर लोग क्वेश्चन करते हैं तो हम लोग अपने पास्ट के एक्सपीरियंस से, ठीक है, उनको बताते हैं कि मिथोलॉजिकली ऐसा है। अब आप कहने लगे मिथोलॉजी, लेकिन लोग रियल में इन सब सारी चीजों को मानते हैं कि भाई ब्राह्मण से ऐसे ऐसे करके ओरिजिन हुआ है। तो ये कंजर्व करने के लिए पास्ट जो पॉइंट ऑफ व्यू है उसको सहारा लेकर के ये लोग बताते हैं, ठीक है। तो Ideology मतलब समझ गए ना, तो मतलब कि Particular Ideology क्या होती है, local representation of things in the world that might be coloured by specific interest और पॉइंट ऑफ व्यू, ठीक है। स्पेसिफिक इंटरेस्ट अपना बनाए रखने के लिए ये Ideology का यूज किया जाता है। और बुर्जुआ जो है या जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी है, जो ये Ideology का यूज करके अपने जो आइडियोलॉजीज हैं, आइडियाज को जिंदा रखते हैं और बनाए रखते हैं। They are limited to specific domain, rest ultimately with individuals. Next point particular ideology का।
The group. तो एक सोसाइटी के जब सारे इंडिविजुअल्स किसी पर्सपेक्टिव पे उसका वर्ल्ड व्यू रखने लग जाते हैं, यानी कि जैसे लव ऑल एक Ideology है, फ्रेटर्निटी एक Ideology है, इसको यूनिवर्सल है ये Ideology, तो इसको हम क्या कहते हैं, Total Ideology कहते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये इस तरह से हम लोग जो है पूरा Sociology जो है रिवाइज करेंगे। छोटे-छोटे से कॉन्सेप्ट, बिल्कुल डिटेल में नहीं जाएंगे, ब्रीफ में समझाएंगे, जिससे कि आप लोगों ने ये सारी जो चीज़ें हैं ये पहले से पढ़ रखी हैं और आप लोगों को एक बार गो थ्रू हो जाए, मतलब आप ये समझ जाएं कि Total Ideology का कॉन्सेप्ट जो है किसने दिया है। सिंपली कीवर्ड अगर आपको वहाँ पे मिल जाता है तो आप समझ जाएंगे कि ये Karl Mannheim ने दिया है और आंसर टिक करके आ जाएंगे। ठीक है, अगर कोई डेफिनेशन दी हुई है कि वर्ल्ड व्यू जो है इस तरह का तुमको पर्सपेक्टिव है, वर्ल्ड व्यू है, ये सारे की पॉइंट अगर नज़र आते हैं तो वो Total Ideology से संबंधित है। अगर लोकल रिप्रेजेंटेशन नज़र आता है, ठीक है, तो वो Particular Ideology से संबंधित है। ठीक है, Sociology of Knowledge नजर आता है कि किस तरह से डिफाइन किया है Karl Mannheim ने, समझाया जैसे कि ये Sociology of Knowledge कहते हैं। एपिस्टेमोलॉजी में क्या करते हैं, हम स्टडी करते हैं स्कोप ऑफ नॉलेज, ठीक है, और नॉलेज से जो भी चीजें उत्पन्न होती हैं वो सारी दो, दो तरह के डिवीजन हम मैंने बताया था पहले भी, अभी फिर से बता देता हूं कि एपिस्टेमोलॉजी दो सब्जेक्ट में डिवाइडेड है। पहला क्या कहलाता है रेशनलिस्ट, दूसरा क्या कहलाता है एम्पायरिस्ट। ठीक, तो इस तरह के अगर कोई क्वेश्चंस आते हैं तो वो आपसे बन जाए, ये हमारा उद्देश्य है Sociology के Capsule Course का। Thank you very much for watching. और अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसमें व्हाट्सएप नंबर भी दिया हुआ है, ये व्हाट्सएप नंबर आप नोट कर लीजिए और इस व्हाट्सएप पे आप मुझे जब मैसेज कर देंगे तो मैं आप लोगों को एनरोल करा दूंगा। Thank you very much for watching this video and all the best.